ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत हैं मिथुन आशी वालो हो जाओ तैयार क्योंकि अब देवों के देव महादेव भगवान भुलेनात का सिर्वास से आपको 10 अपरेल से 16 अपरेल याने किन 7 दिनों में मि इन 7 दिनों का समय बहुती अच्छा समय साबित होने वाला है या दोस्तो भगवान शिव के किरपा से इन 7 दिनों में शिवयोग, अम्रस्चिद्योग, शर्वाद्चिद्योग, दो राज्योग और एक धन्योग का निर्मार हो रहा है जिससे कि यह समय आपके लिए भग्य उदे का समय साबित होगा, राज्योग का समय साबित होगा, आपके किसमत इन 7 दिनों में चमकने वाली है, भगवान शिव आपके उपर इन 7 दिनों में सबसे अधिक प्रसन रहने वाले हैं, जिससे आपके समस्त कार्रे इन 7 दिनों में बनने वाले हैं, जा दोस्तो वे 10 अप्रेल से 16 अप्रेल यानिकिन 7 दिनों के शंपून और बिल्कुल शटिक राशी फल के बारे में बताएंगे। इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू चलेकर अंत तक पूरा देखें। बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिशना करें को कि यह वीडियो आपकी राशी वालों के लिए बहुती महत पपून और बहुती लाबकारी वीडियो सावित होगी। जा दोस्तों वीडियो का अगे शुरू करें सबसे पहले आपस रिक्वेस्ट करते हैं। भगवान भुलेनात के सच्च वक्ति से वीडियो को एकलाए कभी करें। कमेंट स्वोक्स में जै भुलेनात अवश्य लिखें। जिससे भगवान भुलेनात का असिरवाद आपको सीदे प्राप्त हो सके। चले दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा। भगवान भुलेनात के असिरवाद से आपकी राशी वालों के लिए 10 अप्रैल से 16 अप्रैल यानिकिन 7 दिनों का यह महत्पपुन समय। दोस्तों हमारे हिंदु धर्म में कई देवी देवताओं की पूजा की जाती है जिन में से भगवान शिव के भक्तों की शंख्या अनिगिनत है। भगवान शिव को देवों के देव अर्थात महादेव भी कहा जाता है। भगवान शिव को महादेव, भुलेनाथ, शंकर, बहेश, रुद्र, नीलकंट के नाम से भी जाना जाता है। वेद में इनका नाम रुद्र है। स्रश्टी की उत्पत्ती, इस्थती, एम, संगहर के अधिपती भगवान शिव हैं। त्रदेवों में भगवान शिव, संगहर के देवता माने गए हैं। ज्ञान, बल, इक्षा, और क्रिया सक्ती में भगवान शिव के जैसा कोई नहीं हैं। वे सबी के मूल कारण, रक्षक, पालक तथा नियंता होने के कारण महेश्वर कहे जाते हैं। उनका आदी और अंत ना होने से वे अनंत हैं। भगवान भोलेनात, शीगर प्रशन होकर अपने भगतों के संपूर्ण दोसों को छमा कर देते हैं। तता धर्म, अर्थ, काम, मौक्ष, ज्यान, विज्यान के साथ साथ अपने आपको भी देते हैं। हमारे जोतिस सास्त्र के अनुशार कहा जा रहा है कि आने वाले समय में भगवान शिव आपके ऊपर अपनी अत्यादिक किरपा बरसाने वाले हैं। जिहां दोस्तों इस बार भगवान शिव की किरपा से आपके जीवन में ऐसे सकारात्मक बदलाव देखने को आपको मिलने वाले हैं। जिसके बारे में आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा। और इनके उमीद से कई गुना लाब आपको आने वाले समय में भगवान भूले नात के आशिरवास से अब मिलने वाला हैं। जिसके कारण आपकी किस्मत भगवान भूले नात की किरपा से आने वाले समय में चमक उठेगी और आप बहुती भग्यसाली रहेंगे। जिहां दोस्तों आप लोगों को भगवान महादेव भोले भंडारी की किरिपा प्राप्त होने वाली है आपके जीवन में ऐसी खुसकवरी आपको अब मिलने वाली है जिससे आपका दुस्मन डर जाएगा जिहां दोस्तों कोई बड़ी नोकरी अब आपको आने वाले समय में मिल सकती है पिता का आशिरवाद आपको मिलने वाला है रुकाओ अधन आपको वापस मिलेगा वैपार में आ रही रुकावटें अब भगवान भोले नात के आशिरवाद से खत्म होंगी आपके जीवन में एक नए खुसकबरी का आप एहसास करेंगे जहां दोस्तों आपको आने वाले समय में भगवान भोले नात के आशिरवाद से आए और नोकरी में पदोन नती मिलेगी वैपार में आपको अब अचानक लाब मिलेगा और आर्थिक इस्तिति आपकी काफी मजबूत होगी आप आपकी सभी अधूरे आर्थिक कार्रे अब भगवान भोले नात के आशिरवाद से पूरे होंगे और परिवार में शांती वे आनंद का माहुल रहेगा आपको आने वाले समय में भगवान भोले नात के आशिरवाद से कोई बड़ी खुसकबरी मिल सकती है भगवान शिव क किरपा से आपके सभी कार्रे अब सफल होंगे वेवसाए में आपको आचानक लाब होगा और आस्मिक धनलाब के भी आपके लिए अने को योग बनेंगे शाति साथ नोकरी में पदुन्नती के भी आपके लिए आने वाले समय में अनेको योग हैं जिहां दोस्तों आप लोगों के लिए भगवान भोलेनात के आशिरवास से आने वाले समय में दामपत्य जीवन, निजी जीवन, सार्वजनिक जीवन तथा वैपार में सुधार होगा, आस्मिक धनलाब होगा और ग्रस्त जीवन में शुक्षांती रहेगी डेकोरेशन, गार्मेंट, कला जगत, आभूशन, सौंदर प्रसाधन, कम्मुनिकेशन, आधारित काम काजों से जुड़े लोगों को अपार सपलता अब मिलने वाली है, भगवान शिव की किरपा से आपको बहुत बड़ा आर्थिक लाब अब हो सकता है, जिहां दोस्तों आपके उपर भगवान शिव अव अतियंत महरवान हो गए हैं, पिछले समय में आपके जीवन में जितनी भी समस्याइं थी, वे अब समाप्त होने वाली हैं, आप अपने परिवार के साथ सुखी जीवन बिताने वाले हैं, आपकी आर्थिक इस्तिती काफी अच्छी होने बिजनिस करने वाले लोगों को अपने बिजनिस में अब लाब मिलने वाला है, आपके उपर महादेव के किरपा दरश्टी सदेव बनी रहेगी, जिसके कारण आप लोगों को आर्थिक लाब मिलने के बहुत सारे अवसर प्राप्त होने वाले हैं, दोस्तों आप लोग आन प्रेम करने वाले लोगों को उनके प्रेम में अब सफलता मिलेगी और आपका आने वाला समय बहुती अच्छा साबित होने वाला है दोस्तों आप लोगों के ओपर भगवान महादेव की विशेश कृपा बनी रहेगी जिसके कारण आपको बहुत जादा अब फाइदा मिलने वाला है आपको अपने जीवन में सफलताएं मिलने वाली हैं विध्यारतियों के लिए आने वाला समय बहुती अच्छा समय साबित होने वाला है आपको अपने प्रतियोगी परिक्षाओं में सफलता प्राप्त होंगी इसके साथ ही आपका मन भी पढ़ाई में अब लगने लगेगा दोस्तों आपको अपने कारेच्छित्र में किसी प्रकार की खुसकबरी अब मिल सकती है जहां दोस्तों आपके जीवन में जितने भी दुक दर्द आपको मिले हैं वे अब जल्द ही भगवान भुलेनात के आसिरवास से समाप्त होने वाले हैं जहां दोस्तों आपक कोई भी कारे दूसरों की बलाई के लिए करते हैं तो इससे आपको ही लाब मिलेगा जमीन खरीदने के लिए भी आने वाले समय में आपको भगय का पूरा साथ मिलने वाला है भगवान भुलेनात के आशिरवास से आप आने वाले समय में अपने लिए एक जमीन खरीद सकते है आप आने वाले समय में अपने लिए मकान भी बना सकते हैं जिससे आपकी खुसी दोग नहीं हो जाएगी जिहां दोस्तों भगवान भोले नात के आसिरवास से आपके लिए आने वाला समय अतियंत सुभ रहने वाला है और भगवान भोले नात के आसिरवास से आपको बहुत अधिक धनलाब मिलने वाला है भगवान भोलेनात श्वैम आपकी जोली खुसियों से भर देंगे और आप हर कटनाईयों का सामना बहुती डट कर करेंगे और अपने जीवन में आप सफलताइं प्राप्त करेंगे आपकी आर्थिक इस्तिति में सुधार होगा और आपका जीवन भगवान भोले नात के आसरवाद से काफी सुख में बनेगा जा दोस्तो भगवान भोले नात का आसरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्वोक्स में जै भोले नात अवस्चे लिखें और वीडियो को लैक करना ना भूले धन्यवाद